नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी सही होंगे। तो दोस्तों, आप देख रहे हैं स्क्रीन पर कि कैसे एक इमेज टेक्स्ट के रूप में कन्वर्ट हो रही है। दोस्तों, ऐसी इमेज को आप भी टेक्स्ट के रूप में कन्वर्ट कर सकते हैं। दोस्तों, यदि आप इसे टाइप करने बैठोगे तो बहुत टाइम लग जाएगा दोस्तों। एक ही क्लिक में, कुछ ही सेकंड में आप इतने पेज, इतने बड़े पेज को एक ही क्लिक में टेक्स्ट के रूप में कन्वर्ट कर सकते हैं। इमेज को टेक्स्ट के रूप में कन्वर्ट सभी कर लेते हैं, लेकिन आगे क्या होता है, सेटिंग कैसे होती है, फ़ॉन्ट कैसे चेंज होते हैं, वो मैं आपको सभी बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता चलता हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये दोस्तों एक इमेज है जो मैंने ली हुई है, आप भी ऐसा ही कोई इमेज ले लें प्रैक्टिकल के लिए। अब आना है हम दोस्तों गूगल पर। आपको गूगल पर जाने के बाद डालना है W W W dot image to text dot I O. ठीक है दोस्तों, आप इतना डालेंगे और एंटर मारेंगे। एंटर मारने के बाद आपके सामने ये इंटरफेस आएगा, तो पहले लिंक पे आपको क्लिक करना है और ये इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा दोस्तों। अब यहाँ क्या करना है, आपको वो इमेज अपलोड करनी है जिसे आप टेक्स्ट में बदलना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पर अपलोड कर लेता हूँ दोस्तों। मेरी इमेज डेस्कटॉप पे पड़ी हुई है, मैं इसे ला उठाकर ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेता हूँ दोस्तों। ठीक है, मैं इसे लेकर आ गया हूँ वेबसाइट पर। अब देखिए दोस्तों क्या करना है, अब हमें करना है सबमिट एंड एक्सट्रैक्ट पर क्लिक। ये देखिए सबमिट एंड एक्सट्रैक्ट पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने ये थोड़ी प्रोसेसिंग लेगा कन्वर्टिंग में, कन्वर्ट हो रहा है दोस्तों। दोस्तों कन्वर्ट हो चुका है, आपका जो टेक्स्ट है इमेज पर वो इसने कॉपी कर दिया है। दोस्तों देखिए बिल्कुल सेम टू सेम इसने कॉपी कर दिया है। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। बाय सेंटर फॉर साइट, ठीक है, बाय सेंटर फॉर साइट से स्टार्ट किया है। तो आप इमेज देख सकते हैं दोस्तों, इमेज में कोई सा भी टेक्स्ट हो इसने उठा लेगा। ठीक है, तो देखिए अब आपको क्या करना है, अब ये आपको करना है कॉपी। तो अब आप इसे कॉपी कर लें, राइट साइड में ऑप्शन आया हुआ है देखिए। चलिए अब देखते हैं दोस्तों, काम शुरू होता है अब। अब चलते हैं हम विन वर्ड पर, यानी कि एम एस वर्ड पर। एम एस वर्ड खुल चुका है दोस्तों, ठीक है। मेन काम शुरू दोस्तों यहाँ से शुरू होता है। देखिए मैंने पेस्ट कर लिया है, क्या टाइपिंग आई है, क्या बात है, देख रहे हैं आप। वहाँ तो क्या हिंदी में दिया था उसने, लेकिन यहाँ इसने सारा कबाड़ा कर दिया है। ठीक है, अब इस कबाड़े को संगवाने के लिए ही मैंने आपको ये वीडियो बनाई है, वहाँ तक प्रोसेस सब कर लेते हैं, टैग इमेज को टेक्स्ट में कन्वर्ट सभी कर लेते हैं, लेकिन यहाँ से आगे जो ये सेटिंग होती है कैसे होती है यही बताने वाला हूँ दोस्तों मैं, ठीक है। आपके सामने ये खुल चुका है, आप देखिए इसमें कुछ भी नहीं कर सकते। जैसे आप इसे पेस्ट करोगे आप इसमें कुछ भी नहीं कर सकते, ये बॉक्स ही बने हुए आपके सामने नज़र आएंगे। इसमें चेंज करोगे कुछ भी चेंज नहीं होगा, ठीक है। हम इसे कोई और सॉफ्टवेयर में ले जाते हैं तो भी देखिए, मैं इसे कोरल ड्रॉ में ले आया हूँ दोस्तों, ये हिंदी की टाइपिंग आ चुकी है और इंग्लिश की भी सेम टू सेम आ चुकी है। लेकिन दोस्तों यदि मैं इसमें कुछ चेंज करना चाहूँ, अभी मैं चेंज करके दिखा देता हूँ आपको, चलिए अगर मैं यहाँ और लिख दूँ तो दोस्तों हिंदी में टाइपिंग नहीं करेगा, ये इंग्लिश में टाइपिंग करेगा, ठीक है। इंग्लिश में टाइपिंग कर रहा है तो हमारा किस काम का, हमें तो जो हिंदी में हिंदी की टाइपिंग ही चाहिए दोस्तों, ठीक है। अगर मैं इसका फ़ॉन्ट चेंज कर दूं, कृति देव कर दूं, तो ये देखिए बॉक्स वही वाले आ गए जो वर्ड में आ रहे थे दोस्तों, ठीक है। यही सॉल्यूशन मैं आपको आज बताने वाला हूं दोस्तों। क्या सॉल्यूशन है मैं बता देता हूं आपको। तो चलते हैं गूगल पर। गूगल पर आने के बाद आपको डालना है कृति देव टू यूनिकोड, ठीक है दोस्तों। गूगल पर डालना है आपको कृति देव टू यूनिकोड और पहला जो लिंक आपके सामने आ रहा है इसे ओपन कर लेंगे दोस्तों, ठीक है। ओपन करेंगे दोस्तों इसे हम। ओपन करने के बाद आपके सामने ये इंटरफेस ओपन होकर आ जाएगा दोस्तों। एक दो बॉक्स आपके सामने हैं, एक यूनिकोड एक कृति देव, ठीक है। जो हमने नेट से उठाया है ये दोस्तों यूनिकोड है, ठीक है। ये गूगल का कोड है तो यूनिकोड कहलाता है। आप इसे यूनिकोड में पेस्ट करेंगे। देखिए मैं दोस्तों यूनिकोड में इसे पेस्ट कर देता हूँ, कंट्रोल वी, ठीक है, यूनिकोड में पेस्ट कर दिया है, ये देखिए। अब क्या करेंगे हम, कृति देव में कन्वर्ट करेंगे दोस्तों इसे, ठीक है, कन्वर्ट टू कृति देव। देखिए अब दोस्तों जैसा हमें हिंदी का चेंज हो चुका है, इंग्लिश का भी हिंदी में चेंज हो चुका है, ठीक है। अब जो आपको ये कहीं भी उठाकर ले जाना है तो आप इसे ले जा सकते हैं दोस्तों, ठीक है। अब ये फुल कृति देव में कन्वर्ट हो चुका है दोस्तों। और दोस्तों ऐसा अब इसे हम करेंगे कॉपी। कॉपी करने के बाद हम जाते हैं वर्ड पे, अब यहाँ पर पेस्ट करते हैं दोस्तों। देखिए मैं इसे पेस्ट करके दिखा देता हूँ। ये देखिए टोटल इंग्लिश में पेस्ट हुआ है दोस्तों। अब हम इसका फ़ॉन्ट चेंज करेंगे। इसका फ़ॉन्ट चेंज करने के लिए करेंगे हम ऑल सिलेक्ट, ठीक है। अब करेंगे फ़ॉन्ट चेंज, हम करेंगे कृति देव दोस्तों इसका फ़ॉन्ट, ठीक है। फ़ॉन्ट का नाम है कृति देव। दोस्तों ऐसा नहीं है कि फ़ॉन्ट कृति देव में ही चेंज होगा, अब ये किसी भी फ़ॉन्ट में चेंज हो जाएगा। हिंदी का कोई भी फ़ॉन्ट इसमें आप लगा सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कृति देव में ही होगा, ठीक है। तो अब देखिए दोस्तों सेम टू सेम Typing आ चुकी है। अब आप इसे सेट कर सकते हैं, आपके ऊपर है कैसी सेटिंग करनी है, ठीक है। सेटिंग तो आप कर ही लोगे, मेरा मकसद सिर्फ इतना था कि Typing वर्ड में कैसे चेंज होती है, ठीक है। अभी आप बॉक्स आ रहे थे दोस्तों, अब इसे आप हिंदी के किसी भी फ़ॉन्ट में चेंज कर सकते हैं, ठीक है। अब देखते हैं, यदि इंग्लिश वाला आ रहा है तो इंग्लिश वाला होगा दोस्तों, इसे कन्वर्ट कर लेंगे इंग्लिश में, ठीक है। आप ऐसा कर सकते हैं। अब आपके ऊपर है कैसे सेटिंग करनी है, अब आपकी बारी है इसकी सेटिंग करना, ठीक है। अब सेटिंग तो आप कर ही सकते हैं दोस्तों, सेटिंग तो सब कर लेते हैं दोस्तों, सेटिंग तो सभी कर सकते हैं। तो आपको समझ आ चुका है। मैं एक बार इसे कोरल में भी करके दिखा देता हूँ। ये देखिए, इसे हटाते हैं, इसे डिलीट मारते हैं और एक पैराग्राफ लेते हैं दोस्तों। दोस्तों एक पैराग्राफ लेते हैं और यहाँ पे हम उसे पेस्ट कर देंगे। ये देखिए दोस्तों, इंग्लिश में आया है, पेस्ट होकर हम इसे कन्वर्ट कर सकते हैं किसी भी हिंदी फ़ॉन्ट में। सिलेक्ट करेंगे और हम यहाँ पर कर देंगे कृति देव। कुछ भी कर सकते हैं दोस्तों, हम इसमें कोई सा भी फ़ॉन्ट लगा सकते हैं इंग्लिश को छोड़कर। ये हिंदी में ही कन्वर्ट होगा दोस्तों, हिंदी का कोई भी फ़ॉन्ट चलेगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि कृति देव में कन्वर्ट किया है तो कृति देव ही लगेगा इसमें, इसमें हिंदी का कोई भी फ़ॉन्ट चल जाएगा दोस्तों।